बहुत ही बड़ा मध्य प्रदेश के लिहाज से एक बहुत बड़ा दिन है। वैसे देखा जाए तो तीनों ही राज्यों के लिए है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जहाँ मुख्यमंत्री पद को लेकर लगातार रस्साकशी चल रही है। कल जब विधायक दल की बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट इसमें एक निकल कर आ रहा है कि कल जब विधायक दल की बैठक हुई थी, तब उसमें ये बात सामने आ रही थी कि जो कमलनाथ हैं उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए सिंधिया का जो खेमा है वो राजी हो गया है और उनके ही समर्थकों ने कमलनाथ के नाम का प्रस्ताव किया और एक तरह की सहमति बन गई। आज सुबह तक भी यही बात थी कि कमलनाथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे, लेकिन दिलचस्प घटनाक्रम आज सुबह यह हुआ कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सुबह कुछ चुनिंदा पत्रकारों को एक एसएमएस किया और ये कहा कि उनकी तरफ से कमलनाथ को सीएम बनाने के लिए कोई सहमति नहीं दी गई है। इसके बाद ही ये चर्चा शुरू हो गई कि ये कहीं ना कहीं सिंधिया खेमा इस बात को स्वीकार नहीं कर रहा है कि कमलनाथ ही मुख्यमंत्री बनेंगे। उसके बाद फिर दिल्ली में लगातार घटनाक्रम चलता रहा। ज्योतिरादित्य सिंधिया और कमलनाथ दोनों ही से राहुल गांधी की मुलाकात हुई और बार बार ये कहा गया कि पहले समय आया कि चार बजे विधायक दल की दोबारा बैठक होगी, ये दोनों ही नेता उसमें आ जाएँगे और कोई सहमति बन जाएगी। लेकिन फिर वो लगातार विधायक दल की जो मीटिंग का समय वो बदलता रहा और अभी भी ये खबर आ रही है कि अभी करीब एक डेढ़ घंटे बाद विधायक दल की बैठक होगी और देर रात तक हो सकता है कि ये आधी रात के बाद पत्रकार चर्चा कर रहे हैं इस पर कि आज की रात फिर काली होने वाली है उनकी और करीब रात का एक दो भी बज सकता है। तो वैसे कांग्रेस के लिए ये परंपरा नई नहीं है, जब भी यहाँ मुख्यमंत्री का के चयन का सवाल आता है तो बड़ी रस्साकशी देखने को मिलती है। हालाँकि दोनों ही खेमे, उनके जो सीनियर लीडर्स हैं ख़ासतौर से, वो ये मानने को तैयार नहीं है कि किसी तरह की गुटबाजी है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि अगर गुटबाजी नहीं होती तो निश्चित रूप से एक नाम अभी तक तय हो जाना था।
अच्छा अनिल जी, खबरें इस तरह की भी आ रही हैं कि सिंधिया जो है वो फॉलो कर रहे हैं शायद कमलनाथ जी को, तो क्या इस तरह की खबरें ठीक हैं ये कि क्या है इसमें? आपको कुछ क्लैरिटी आई? अभी आप गए भी थे कांग्रेस मुख्यालय, तो क्या किस तरह का आपको फीडबैक मिला?
देखिए, फॉलो कर रहे हैं कहना एक तरह से ठीक नहीं होगा, लेकिन ये बात ज़रूर है कि कमलनाथ, ये जो मुख्यमंत्री पद की जो दौड़ चल रही है, एक तरह का जो संघर्ष चल रहा है, इसमें कमलनाथ को एज है, बड़ी एज है और कमलनाथ इसमें आगे चल रहे हैं। इसकी एक बड़ी वजह भी मैं आपको बताता हूँ कि क्योंकि जब कमलनाथ को पीसीसी का अध्यक्ष बनाया गया था, उसी समय से ये लड़ाई लगभग कमलनाथ ने जीत ली थी, क्योंकि उस समय भी सिंधिया का नाम चल रहा था, लेकिन उनको दरकिनार करके कमलनाथ को पीसीसी चीफ बनाया गया था। और माना यह जा रहा है कि चूँकि दिग्विजय सिंह जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे दस साल मध्य प्रदेश के, और बार-बार ये बातें आ रही थी कि वो अपने आप को राजनीति से अलग कर रहे हैं, सक्रिय राजनीति में वो नहीं आ रहे हैं, उनका पार्टिसिपेशन नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली जो अंदर खाने की बातें जो लोग बता रहे हैं उसमें ये माना जा रहा है कि जो कमलनाथ को जब पीसीसी चीफ बनाया गया था तो उसमें भी दिग्विजय सिंह की ही बड़ी भूमिका थी।
और चूँकि दिग्विजय सिंह की भूमिका थी और बाद में जब कैंडिडेट सिलेक्शन का मौका आया तो उस समय भी जो दिग्विजय सिंह और कमलनाथ का जो खेमा है, उसके ज़्यादातर लोगों को टिकट दिए गए। और अभी जब ये जो रिज़ल्ट आया है, इसमें भी जो सिंधिया का प्रभाव है वो ग्वालियर चंबल क्षेत्र में है, वहाँ से करीब 26 सीटें कांग्रेस जीती है। इसके अलावा तीन से चार सीटें मध्य प्रदेश के बाकी हिस्सों में भी हैं जहाँ उनके समर्थक चुनाव जीते हैं। तो ये जो आंकड़ा है ये कमलनाथ के फेवर में ज़्यादा जाता है, कमल, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के फेवर में, इसलिए वो मुख्यमंत्री पद की दौड़ में पीछे चल रहे हैं। और कहीं ना कहीं जब आला कमान उनको समझाइश दे रहा है तो ये इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए भी उनको हो सकता है कि कदम पीछे खींचना पड़े।
अच्छा, खबरें इस तरह की आ रही हैं कि सीएम के नाम का निर्णय आने के लिए राहुल गांधी को भी जो है उनकी भूमिका उतनी बड़ी नहीं है, तो क्या इस तरह का भी कुछ मामला चल रहा है ये?
हाँ देखिए, ये ये भी बड़ा दिलचस्प है। पहले ये माना जा रहा था कि आला कमान यानी राहुल गांधी जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं वही इसका निर्णय करेंगे, लेकिन जो आज दिन भर का घटनाक्रम जो दिल्ली में चला उसको लेकर उस घटनाक्रम को देखते हुए सवाल ज़रूर खड़े हो रहे हैं। क्योंकि जब सिंधिया को यहाँ पर चुनाव प्रचार की कमान सौंपी गई थी, या अगर इसको राजस्थान के कॉन्टेक्स्ट में भी लें तो जो सचिन पायलट हैं उनको भी पीसीसी का अध्यक्ष बनाने के बाद पूरा कैंपेन उन्होंने किया, चुनाव की सारी लड़ाई उन्होंने लड़ी। तो ये माना जा रहा था कि युवा चेहरे, राहुल गांधी अपनी टीम में युवा चेहरे को आगे लाना चाहते हैं और निश्चित रूप से युवा चेहरों की अगर बात होती है और राहुल गांधी की नई टीम की बात हो रही है तो आने वाले लोकसभा चुनाव भी हमको देखना है, कांग्रेस को देखना है। तो जो उनकी पहली पसंद यहाँ के लिए सिंधिया और राजस्थान के लिए सचिन पायलट हो सकते थे, पर चूँकि अभी तक निर्णय नहीं हो पा रहा है तो इससे माना जा रहा है कि पूरी तरीके से उनका भी से नहीं है। और घटनाक्रम में ये भी सामने आया कि आज सोनिया गांधी ने भी इसमें इंटरवीन किया है और लगातार उनकी बैठकें चल रही हैं। और पहली बार ये खबर आई कि प्रियंका गांधी ने भी मुलाकात की है दोनों दोनों ही तीनों तीनों पार्टियों के जो सीएम के जो उम्मीदवार हैं उनसे। तो अब इसमें अनुभव और युवा चेहरे, इनके बीच में एक बड़ा संघर्ष है। और कुछ लोग ये भी मान रहे हैं कि चूँकि लोकसभा का चुनाव है तो जो गहलोत हैं वहाँ पर राजस्थान में और यहाँ कमलनाथ हैं, उनके अनुभव का लाभ पार्टी लेना चाहती है, तो हो सकता है कि कहीं इसलिए सोनिया गांधी ने इंटरवीन किया है। और अगर सोनिया गांधी की चलती है तो मुझे लगता है कि वहाँ गहलोत ही बनेंगे और यहाँ आपके कमलनाथ ही मुख्यमंत्री होंगे। लेकिन इसमें जो जो दूसरे खेमे हैं, सचिन पायलट, हमारे यहाँ विद्रोह उतना नहीं है मध्य प्रदेश में, लेकिन अगर राजस्थान की बात करें तो आज जयपुर में बड़ा हंगामा है। वहाँ पर सचिन पायलट के समर्थक किसी भी सूरत में सचिन के अलावा किसी को सीएम बनते देखना नहीं चाहते हैं। तो बड़ा दिलचस्प है, आज रात तक इसमें कोई फैसला होगा ऐसा लगता है मुझे।
तो इस घटनाक्रम पर Tez Coverage लगातार नजर रखे हुए है। आप बने रहें Tez Coverage के साथ। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यूट्यूब पर जाएं और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, Tez Coverage न्यूज़। धन्यवाद।